गुड मॉर्णिं दूस्टेंज हम चेप्टर नमर 10 के कोशिय आंसर कर रहे हैं आई होब कि आपने लिख लिए होंगे अब मैं यहां से करवाती हूँ है ना वाट आर बैलेंस डाइट वाट आर बैलेंस डाइट बैलेंस डाइट मतलब संतुलित आहार है ना इसा खाना जिसमें सारे प्रोटीन्स मिनन्स विटामिन्स होते हैं जिसे के हमारे दाल चावल रोटी सबजी दूद फल सलाथ सारी चीजे उसके अंदर हो इसका अंसर मैं बताती हूँ वेट कोश्चन थोड़ा बागी है प्रोट इस प्रोटीन्स डाइट प्लैन्स डाइट क्या रfires प्रोट की तर इसका बताता है the diet that has all type of healthy food in the right amount is called a balanced diet sorry the diet that has all type of healthy food एसा खाना एसा भोजन diet है ना अम बतुत लिखे ना diet भोजन एसा भोजन that has all type all type मतलब all मतलब सभी type मतलब तरह healthy healthy मतलब swast food food मतलब खाना सभी तरह का swast food और अच्छा खाना हो in the right amount right amount मतलब सही तरीके में सही quantity में है ना is called a balanced diet वो क्या करता बेलेंस डाइट हिंदी में हम कह सकते कि ऐसा खाना जिसमें सभी तरीके का protein, maintenance, vitamins होते ना सही तरीके से right amount में जिसे कि हम खाना खाते हैं तो दाल, चामल, रोटी, सबजी और दूद, फल, सबजी या सारी चीज़े उसके अंदर हो तो होता है हमारा balanced diet होता है लेकिन कितना होना चीज़े है, quantity, में ऐसा नहीं कि हम सिब दूदी दूद पिये जा रहे है या हम रोटी, रोटी खाये जा रहे है सारी चीज़े होना चीज़े है ना अब उसमें पुछा है कि water balanced diet the diet that has all type of healthy food in the right amount ऐसा बोजन जिसमें सभी तरह के स्वास्त वर्दक या healthy चीज़े right amount में, सही तरीके में, सही मात्रा में उपस होती है उसे हम क्या क्या क्यता है? balanced diet संतुलित आहार अब उन्हें क्या पुछा बटा कि जो newborn baby है उनके लिए balanced diet क्या है? तो जो newborn baby है, छोटे बच्चे हैं जर्म लेते हैं तो उनके लिए तो मम्मा का दूद ही होता है ना वो तो दूद पीत है तो जो दूद होता है तो जो दूद होता है वो complete हमारा balance diet होता है उसके अधर सारे proteins, मिल्रंस, vitamins होते हैं तो मिल्क इस अ complete food for a newborn baby जो दूद है वो complete food है है ना पूर्णा हार इसके लिए newborn baby के लिए पुछा newborn baby के लिए क्या पिना चाहिए हमने पता दिया कि milk पिना चाहिए तो उनने क्या पुछा कि growing children के लिए क्या है तो हम बोलेंगे growing children need a lot of body building food जो बढ़ते बच्चे ना उनको ज्यादा body building food की जरुत होती है कौन-कौन से like milk दूद की जरुत होती है हमारे दाल की जरुत होती है हमारे अंडे की जरुत होती है और फ्लेस मतलब मास की जरुत होती है ना जोती भी हमारे पलस हो गई कौन कौन सी चना दाल मूंग दाल ओड़त दाल मसूर दाल साही तरह की दाल अंडे और जो भी मास मचली मटन जो खाते हैं वो और दूद है अब उन्हों पुछा कि लेबरर मतल जो मजदूर होते हैं उनके लिए क्या होना चाहिए और लेबरर वरकिंग हार्ड ज जादा जिस ततरकारित अपने काम करते हैं इटे उठाते हैं तो उन्हें ज्यदा काम करना होता है ज्यदा एंडा क्या हो गया फूल ho गया पनीर हो गया हमारे पलस दाल हो गया चेल वह समझ अना जो गई एटी सी ठीक है तो मैंने क्या बता है बटा कि बैलेंस डाइट क्या होती है इसा भोजन जिसके अंदर कर सारे हेल्डी फूड हो in the right amount सही quantity में सही amount में इस कोल बैलेंस डाइट बैलेंस डाइट का मतलब होता है संतुलिक आहार इसा खाना डाइट फृच अनसर्व्झे अच्छ ऑफ़ी क्यों हो जो हमारे स्वास्ता के लिए अच्छी ओने हो इसे लिए uh right amount में सही quantity में सही मातरा में तो इसे गलेंस डाइट क्यों आपको कि अगर घणा खाते हो तो आपके घृष्जी दूद के इस सारी चीज़त होनी चीए तो दूध ना हम शोरक को अब में अगाए आपको रोटि हो ऑक fill अबन की पिना अगर foreign तो तो एक वाहा है ना कातें से रौटी लोटी नीग आरे हो तो वेलन डाट नीग हैं आपको सब्साइब लोटी भी कहाना है दाल भी खाना है चाहँल भी खाना है और दूध भी पिना है बढ़ने वाले बच्च्चों होते हैं उन्हें भी इनरजी की चलव जाद़ होती है उन्हें क्या कंणा चीन डूत PINA चीन मिल्क हमारी पलस जो दाल हो गई हमारे एक अंडे हो गया और फ्लेश जो मास हो गया उन्हें चीजों को खाना चीए हमने क्या देखा कि जो मजदू हो होती है तो उन्हें तो खाना है दूद भी पीना है फ्रूट भी खाना है पनीर भी खाना है यहते हमारे अनाज है उनको भी खाना है ठीक है